जय माता दी। आप सभी का आपके अपने चैनल Astrofriend Anshu में स्वागत है। मैं डॉक्टर अंशु गुप्ता आज आपको बताने जा रही हूँ कि ग्रहों की वजह से कैसे आपकी खूबसूरती में परेशानियाँ उत्पन्न हो सकती हैं। आज के समय में हर इंसान, चाहे वो यंग हो, बुज़ुर्ग हो या बच्चा हो, अपनी खूबसूरती पे बहुत ज़्यादा ध्यान देता है। सबको सुंदर दिखना बहुत अच्छा लगता है, पर अचानक से कुछ परेशानियाँ ऐसी आ जाती हैं जिसके कारण खूबसूरती में परेशानी उत्पन्न होने लगती है। आपको खुद को अच्छा फील नहीं होता है। आपको लगता है कि हर इंसान हमें देख रहा है, हमारी कमियों को देख रहा है, जिसकी वजह से आपके नेचर में भी बदलाव आ जाता है और फिर आप जाते हैं डॉक्टर के पास। अब वो प्रॉब्लम किसी भी प्रकार की हो सकती है। आपके अचानक से बाल गिरने लगते हैं, अचानक से आपको स्किन प्रॉब्लम होने लगती है, स्किन पर पिगमेंटेशन हो जाती है, स्किन पर दाग हो जाते हैं, या अचानक से ही आपका बहुत ज़्यादा वेट बढ़ जाता है, या अचानक से ही बहुत वेट कम हो जाता है। जब ऐसी स्थितियाँ उत्पन्न हो जाती हैं तो बहुत परेशानी आती है कि अब ऐसे में हम क्या करें। तो सबसे पहले तो आप अपने घरेलू इलाज करते हैं। आपके घर के बड़े आपको राय देते हैं कि आप ऐसे ऐसे करिए जिसकी वजह से प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी, पर उन इलाज से भी कोई फ़ायदा नहीं होता है। उसके बाद आप जाते हैं डॉक्टर के पास, स्पेशलिस्ट के पास जाते हैं अपना इलाज कराने। स्पेशलिस्ट भी आपको कई तरीके से गाइड करता है कि इन चीज़ों की वजह से प्रॉब्लम हो सकती है, आपका दिनचर्या ख़राब है, आपका खान पान का सिस्टम ख़राब है, पॉल्यूशन की वजह से ऐसा हो रहा है, पर एक्चुअल प्रॉब्लम जो हो रही है वो ग्रहों की वजह से हो रही है। यदि आपकी जन्म पत्री में कोई ग्रह पीड़ित हो रहा है, कमज़ोर हो रहा है, तो उससे संबंधित आपकी आपकी जन्म पत्री में प्रॉब्लम आने लगेगी, आपकी हेल्थ में प्रॉब्लम आने लगेगी, आपकी खूबसूरती में कमी आने लगेगी। जानना चाहते हैं ना, इस पर हमने पहले एक वीडियो बनाया है जिसमें हमने सूर्य, चंद्र, शनि, शुक्र और मंगल के बारे में बताया है कि ये ग्रह यदि आपकी जन्मपत्री में खराब हैं तो आपको क्या समस्या उत्पन्न हो सकती है और उसके क्या इलाज हैं। आज इसी वीडियो को हम पार्ट टू बना रहे हैं, आगे कंटिन्यू कर रहे हैं आगे के ग्रहों को लेकर कि यदि आपकी जन्मपत्री में बुध और गुरु वीक हैं तो ऐसी स्थिति में आपको क्या परेशानियां उत्पन्न हो सकती है और क्या परेशानियों के कारण आपकी खूबसूरती में कमी आ सकती है। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें, शेयर ज़रूर करें और कोई प्रश्न है तो कमेंट ज़रूर करें। यदि आपकी जन्मपत्री में बुध खराब है, बुध एक ऐसा प्लैनेट है जो नौ ग्रहों में सबसे छोटा प्लैनेट है और सबसे यंग प्लैनेट है, तो जिनकी जन्मपत्री में बुध अच्छा होता है, ऐसे व्यक्ति बहुत ही यंग दिखते हैं, अपनी उम्र से हमेशा छोटे ही दिखते हैं। आपने बहुत लोगों को देखा होगा जिनकी उम्र अच्छी होगी पर दिखेंगे वो आपको बहुत छोटे। वो वृद्धावस्था में भी होंगे तो भी आपको यंग लगेंगे। बुध होता ही ऐसा है। बुध यदि आपकी जन्मपत्री में अच्छा है तो ऐसा व्यक्ति स्वभाव का भी बहुत अच्छा होगा, चंचल होगा, उसकी स्किन पर ग्लो ही अलग होगा, उसको कोई ब्यूटी प्रोडक्ट इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं है। और यदि आपकी जन्मपत्री में बुध खराब है, बुध पीड़ित है या पाप ग्रहों से ग्रसित है, तो ऐसी स्थिति में आपको बुध से संबंधित परेशानियां आनी शुरू हो जाती हैं। आपको झुर्रियों की प्रॉब्लम यानी कि रिंकल आने लगेंगे स्किन के ऊपर, पिगमेंटेशन आने लगेगी स्किन के ऊपर, दाग धब्बे आने लगेंगे, यहाँ तक कि बोलने चालने में आप तुतलाकर बोलेंगे। जब ऐसी परेशानी आपके साथ आएगी तो आप अपने आप को खुद ही अच्छा फील नहीं करेंगे और सामने वाला भी आपसे अच्छे से बात नहीं करेगा, क्योंकि फर्स्ट अपीयरेंस ही सब कुछ होती है। जब आप खूबसूरत ही नहीं दिख रहे हो तो आपके अंदर कॉन्फिडेंस की भी बहुत हद तक कमी आ जाती है। अब यदि ऐसी स्थिति है तो आप डॉक्टर के पास जाओगे तो आपको ट्रीटमेंट में इलाज नहीं मिल पाएगा, आपको सफलता नहीं मिल पाएगी। डॉक्टर अपनी दवाइयाँ देगा, आप दवाइयाँ खा रहे हैं पर आपकी जो प्रॉब्लम है वो वहीं की वहीं है। तो ऐसी स्थिति में आपको बुध के उपाय करने चाहिए। आपको ग्रीन वेजिटेबल्स ज़्यादा से ज़्यादा खाना चाहिए। आपको बुधवार से शुरू करके रोज़ गाय को पालक ज़रूर खिलाना चाहिए। ऐसा करने से आपका बुध स्ट्रांग होगा और हो सके तो आप पन्ना रत्न भी धारण कर सकते हैं। ये रत्न आपको राइट हैंड की लिटिल फिंगर में पहनना है। चांदी में पहने इसको, बुधवार के दिन पहने। इसको पहनने से आपका बुध स्ट्रांग होगा और जो भी आपको प्रॉब्लम आ रही है वो धीरे-धीरे क्योर हो जाएगी। अब यदि आपकी जन्मपत्री में गुरु बृहस्पति खराब है, गुरु बृहस्पति कमज़ोर है या पाप ग्रहों से ग्रसित है, तो ऐसी स्थिति में क्या होगा? तो ऐसी स्थिति में आपका वजन अचानक से ही बढ़ जाएगा या अचानक से ही बहुत कम, जिन्हें हम अंडरवेट कहते हैं, कम हो जाएगा, जिसको लेकर आप बहुत परेशान हो जाएंगे। आप सोचेंगे कि ऐसा मैं क्या करूं, बहुत कोशिश करेंगे तो भी वेट कम नहीं हो रहा है, आपने जिम ज्वाइन करा तो भी वेट कम नहीं हो रहा है, थोड़ा सा उन्नीस बीस होता है और उसके बाद फिर बढ़ जाता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि आपका गुरु पीड़ित है, इसकी वजह से ये सब हो रहा है। तो ऐसे में आपको क्या करना चाहिए? ऐसे में आपको सबसे पहले केले के पेड़ की पूजा शुरू कर देनी चाहिए। वीरवार के दिन केले के पेड़ को जल ज़रूर दें। रोज़ वीरवार से शुरू करके रोज़ केसर का तिलक ज़रूर लगाएं, माथे पर, नाभि पर और अपनी जीवा पर, जीवा पर यानी जीभ पर। दिन का पहला निवाला पीला और मीठा ज़रूर खाएं।
गाय को रोटी पर हल्दी, गुड़ और चने की दाल रखकर ज़रूर खिलाएं। ये उपाय आप कंटिन्यू करेंगे तो आप खुद ही देखेंगे कि जो आप ट्रीटमेंट कर रहे हैं वो आपको फलित हो रहा है और धीरे-धीरे यदि आपका वेट बढ़ रहा है तो वेट कम होने लगेगा और यदि आप अंडर वेट हैं तो आपका वेट बढ़ने लगेगा, क्योंकि यहाँ आपका बृहस्पति स्ट्रांग हो जाएगा और जो आप, जो आपको प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम भी दूर हो जाएगी। तो मित्रों, ये थी जानकारी कि ग्रहों की वजह से हमारे जीवन में कितनी समस्या उत्पन्न हो सकती है, आपकी खूबसूरती किस तरीके से निखर सकती है या किस तरीके से खूबसूरती में परेशानी आ सकती है। यदि आपको भी किसी प्रकार की कोई समस्या है तो करिए उस ग्रह का उपाय, आप और आपका जो ट्रीटमेंट है वो आपको फलित भी होगा और आप सुंदर दिखने लगेंगे, क्योंकि सुंदरता तो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो मित्रों, यह थी जानकारी कि खूबसूरत दिखने के लिए हमें कौन से ग्रह के लिए कौन से उपाय करने चाहिए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों और रिश्तेदारों में शेयर करें। वीडियो से संबंधित यदि आपका कोई प्रश्न है तो वीडियो के ही कमेंट बॉक्स में लिखकर आप पूछ सकते हैं। अपने चैनल Astrofriend Anshu को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें। आप मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, वहाँ भी डेली अपडेट्स रहते हैं, डेली का राशिफल होता है, डेली का पंचांग होता है और बहुत ही यूज़फुल काम के टिप्स होते हैं। तो करिए फेसबुक और इंस्टाग्राम पे फॉलो। जय माता दी, आपका दिन शुभ हो।